तो बहुत बड़ा चमतकार है इनका भी शाक्षात विश्णो भगवान जी का पैर यहां पर कदम जो है हम देख पा रहे हैं गाइस आप लोग देख सकते हैं चमत साथ किलो की रोज को पर कर देली का पांत से साथ किलो घी जो ए डेली यहां पर लगता है गाइस गॉड़ मारी वेलकम बेक टुम यूट्यूब चैनल का विदहदीछ व्लोक तो आप लोग को ने मेरा लास्ट वाला वीडियो देख लिया होगा और जिन लोग ने देखे तो जाके देख लीजिए वही टॉपिक करने वाला हूं तो फिलाल आप लोग ने अगर मेरा लाश्ट वाला वीडियो देख ली है तो आप लोगों को पता होगा मैं था बुटाटी धाम डिटेल में स्क्राट करें सिस्ताट लोग बनाई था अब जो है मैं वहां से आरा था दख फॉलत द长प Kingdoms की धाश्यों दिटेल में र तो में रास्ते में मुझे तो मैंने सुचा-ब करते हैं यह मुझे जूट करते हैं बिकोजू जो समाज के लोग हैं, हिंदु जो लोग हैं, वो इन भगवान जी को मानते हैं, और जो लोग राम देवरा की यात्रा करते हैं, वो यहां पे आते ही आते हैं, चाय में हम लोग ने हमारी बाइक खड़ी कर दिये, और फिलाल जो है, मंदिर का इरिया कुछ ऐसा है, यहां पर तो यह जुंजला गाउं के अंदर जुंजला धाम है, सरी गुसाई जी महराज का, अभी अंदर चलेंगे, पुजारी जी से बात करेंगे, अच्छे से आप लोगों को डिटेल में सब कुछ बताऊंगा, मैं फिलाल चलते हैं अंदर की और, जे बाबा की, जूते चपल भा जो लोग यहां पर आते हैं, वो यहां पर रेस्ट भी कर सकते हैं, बिकोज राम देवरा का जब टाइम होता है, जब लोग राम देवरा की यातरा करते हैं, पैदल यातरा करते हैं, तो लोग यहां पर आते हैं, बहुत ज़ता ठक जाते हैं, तो उसके बज़े से यह जो ब जहांब महराज जी के और थोड़ा теп लेप साइड में मैं आता हूँ तो यहां पे हाथ दो भो हात दोने की जगे है यह और पानी पीने की भरने की दोने की जगे MVP नहीं है ये बर्तन नहीं दो सकते हैं पानी ब्तान भी सकते हैं ठंडे पानी यहां के स्वीदा यहां फिदा है ठंडे पानी के हाँ जैसे कि मैंने बता है कि 으 आप आप देख सकते हैं कि ञाते हैं और आयोग गले है यहांस से आही होगे और रिश्ट कर रहे हैं किफिलाल शलते आगेः और मंदिर की और शलते हैं है बजाया जाता है साथ साथ में और भौत ही धूमदार से आर्थी की जाती है थोड़ा आपन भी गंटी बजा लेते हैं जै हो बाबाजे की तो भाई यह अंदर का सीन है कुछ इतना बढ़िया यहां पे सजाया हुआ मंदिर है और यह यहां पे पुजारी जी रमस्ते नाम राम जैमाता दी यह आप लोग देख सकते हैं यहां पे पुजारी जी यहां पे यह जो गुसाई जी महाराज है उनकी प्रतिमा है यह राजा बढ़ी के टाइम में हुआ था में इंदर इंदर यह पेर है विश्नु भगवान का तो गाइज यह जो आप पैर देख रहे हैं शाक्षात विश्नु भगवान जी का पैर है यह यह विश्नु भगवान का थीक है वो राजाबली के टाइम में यह गुशाइजी महाराज गुशों खतके और राजाबली के पेट पर पेर देखे पतार में जा राजाबली था विश्नु भगवान जी का पैर है उस्टाइम वो राजाबली निनान वे गी किया सोवा हिरुन के पुरा करण वास्ते हिंदर को राजलेवर वास्ते राजाबली के दुआरे के यह बावन अंगल का रूकदार के गिंद के बावन उंगलियां थी, बावन अवतार, ठीक है, राजा बली के दुवारे जाया, राजा बली के दुवारे जाया, तीन बावनाच, तीन बावनाच, बेन मन गी, तीन कदम, पूरी हुई नहीं, पूरी हुई नहीं इच्छा उनके, पेला बाव मक्काम अधिना है, दूसरा ये पैर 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 है, बहुत बड़ा चमतकार है इनका भी, शाक्षात विश्नो बगवान जी का पैर, यहा यहां पर आये थे तो गिंड के अपन ऐसे जिस हब से अपन गिना करते हैं उस हब से पूरे बावन उंगलियों के थे बावन बावन उंगलियों के थे तो ऐसा कुछ स्री गुषाई जी महाराज का मंदिर सजा हुआ है और सबसे बड़ी चीज जो लगी विश्नु बगवान जी का सक्षाद पैर यहां पर आम लोग देख सकते हैं अमर जयोती जो है अखंड जोत हर टाइम जब भी आप यहां पर आएंगे देखने को मिलेगी स्री नागोर जी देख पा रहे हैं गाइस यहां पर बैठते हैं आप बिजहार जी कितने साल है यहां पर नबर वायब का परिवार है और णर वाइस अपकी यहां पर सेवाय ारती है तो यह जो मंदिर यह uğ कितने टाइम से चले ख्राँड का मंदिर तो friends ये बहुत बड़ी information हम लोग को मिल गई हमारे परिवार में कोई भी छोटा बच्चा होता है तो हम लोग किसी माताजी के मंदिर जाते हैं या फिर हरीदवार जाते हैं एक बार बच्चे का जो है मुंडन करवाने के लिए तो रामदेव जी भगवान जी का जो मुंडन ह हुआ था वह यहां पर हुआ उनका जडूला हम पर उत्रा था बहुत भड़ा अपन है क्शाद पटर प्रेवार जी से नहां पर शुटारी हैं उनके तीन व пож9 का संदर his का रूप बड़ा सुन्दर एगने और जब जब रामदेवरा का टाइम रहता है जब पैदल यात्री जब आते जाते हैं तब यहां पर मतलब रहने की विवस्ता की गई है बहुत सारे लोग उस टाइम पर यहां पर आते हैं in fact पूरा मिरर से सजाए हुगा है इतनी ज्यादा बड़ी आर्ट है यह देखो से राम जी जी महाराज जी महाराज का दुना है वहां पर बाबा राम देखी का जरूला उत्रा था वहां पर ठीक है तो अगिवान है भेरुना जी ठीक है वह भेरु जी के है भई चलते हैं तो यहां पर श्री राम देव महाराज का मुन्नन हुआ था जरूला उत्रा था भेरु वाबा के यहां पर देख सकते हैं आप लोग गुशंग जी ने दोके नहीं में गो जडू लोटे ही उत्रे ठीक कोई किता एदेव जयता आ है पाभा रागी भान ना शींक है गेत्र भाई एडाली भाई है राम देजीरु इस्तान है तो यहाल के मतत्र बहुत धोट वह जीड़ी बहुत जीरुश्ट फाज़ जीरुश काफी ज्यादा मतलब देवतार बते हैं गुसाई जी महाराज का तो अठ जगा गुसाई जी महाराज ने जगा मानने है बांको जडुलोटी उतर है ठीक है वो गौरकनाच जी महाराज का धुना है वहां पे उनकी बांकी जोत बटी हुए तो चलतों रहे 24 गंटा अच्छा र अटफार किलो की जो करफ को उपर है वाई साथ किलो की लगता है रोज डेली गापंट से साथ किलो घी जो है डेली यहां पर लगता है गाईस अर ये है गोरकनाच जी तो यह गोरकनाज जी का हो गया ठीक है जहां पर अमर जोद जलती है उनकी यह फोटो आप जो देख रहे हैं यह गोरकनाज जी महराज की फोटो है बट यह था जब गोरकनाज जी महराज यहां पर आये थे उन्होंने यहां पर बैठके तपच्या की थी उसके बाद में यह जो दुना है वो गोरकनाज जी का मना गया यहां पर यह चोविस गंटे दिन रात एनी टाइम जलता हुआ रहता है ठीक है और गी से जलता है डेली का पुजारी जिगा कहना है साथ से आठ किलो गी डेली यहाँ पे लगता है यहाँ सब बैठने की वेवस्ता की गई है जो लोग रेस्ट करना चाहते हैं उनकी वेवस्ता की गई है और बहुत बड़ा मंदिर है बहुत अच्छा लगा यहाँ पे आके आप लोगों को बहुत अच्छे दर्शन करवाए और साक्षात मूर्ती के दर्शन करवाए विश्नु बगवान्ची के पाउं के आप लोगों को दर्शन करवा दिये मैंने गाईज जो कि हम लोगों ने कभी नि किये थे वो आज आप लोगों को करवाई और साथ में मैंने भी किये तो फेंट्स अ भी आगया हूँ मंदिर के बाहर बाहर का सीन में ने आप लोगों को दिखा दिया है यहां का जैसा की पुजारी चीने बताया यहां बगल में एक तालाब है जिसका भी बहुत बड़ा चमतकार है तो फिलाल चलते हैं उस तालाब पे और वहां की डिटेल आप लोगों को थोड़ी सी में देता हूँ तो गाइस जो राम सरोवर जो तालाब है स्री गुसाई जी महाराज का जहां पे चमतकार होता है वहां मनंदीर में तो होता ही होता है यहां का जो जमतकार है मैं उस तालाब के बिलकुल सामने बताउँका तो वह जो जमतकार है रोड के बिलकुल एहां चलते हैं और जो आप लोगों को पूरी जानगर रोड़ी देता हूं डिटेल में नि-स आप लोग सामने के यह देख सकते हैं। इतना ज्यादा पानी है तलाब में और यहां का क्या सीन है वहां बिल्कुल टटके पास में बैटके आप लोगों को बताता हूं। तो यह इतना बड़ा सारा चलाब है। पूरा की पूरा बारी कभी खातम नहीं बहुता पहली चीज्व अधीक है और दूसरी चीज यहाँ पे जो चमत्कार है मेन जो पुजार जी ने हम लोग को बताए था इस पानी से जो भी शुद होता है अपना शुद्धी करण करता है जिनकी आंखेंघें नहीं होती है उपना सुद्धी करण चमतकार होता है कुछ ना कुछ सफलता उसको मिलती मिलती है, ऐसा पुजार जी ने अपन को बताया था, मैं यहाँ पर फर्स टाइम आया हूँ, आप लोगों को दिखा रहा हूँ सब कुछ, और आप लोग देख सकते हैं कितना बड़ा है यह सो फ्रेंट्स, यहाँ गुसाई जी महराज के बहुत अच्छे दर्शन किये, यहाँ तालाब के भी बहुत अच्छे दर्शन हो गए, राम सरवर बोलते हैं इसको, तो अभी चलते हैं आगे की और फिलाल, इस व्लोग को में यहीं पेंट करता हूँ और आप मेरा आजवला व्लोग भी आप लोगों को पसंद आया होगा, अगर वीडियो यहाँ तक देखाया और कुछ भी अच्छा लगए तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो सब्स्क्राइब कर लेना, मिलते जल्दी नेक्स लोग में, थैंक यू सो मज़ फो वर्चिन, बाए जल्दी नेक्स लोग में, बाए